Hello students, I am Vipul Mishra at OSN academy. आज हम बात करेंगे अपने स्पेशल सेगमेंट टीजीटी के लिए। स्टूडेंट, जैसा कि आपको पता होगा कि टीजीटी के सेगमेंट में बहुत सारी वैकेंसीज आ चुकी हैं, तो हम उसी की डिटेल आपसे कुछ शेयर करना चाहेंगे। uh, अगर हम बात करते हैं डेट के टर्म्स में, तो इसका जो ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट हो चुका है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होने की तिथि आपकी है उनतीस दस, यानी उनतीस अक्टूबर से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गए हैं। And the last date is twenty seventh of November, यानी सत्ताईस नवंबर तक आप इस पे आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए वही तीन इजी स्टेप हैं, आपको पता होंगे। पहले में हम रजिस्ट्रेशन करते हैं, दूसरे में फी सबमिशन है, उसके बाद में जाके कहीं हमारा फाइनल सबमिशन हो पाएगा, राइट। अब हम अगर बात करते हैं वैकेंसीज की, जनरल जो आपके गाइडलाइंस हैं वो वेबसाइट पे दिए हुए हैं, आप उनको पढ़ लीजिएगा। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें नंबर ऑफ वैकेंसीज की, तो इसको गवर्नमेंट ने दो कैटेगरी में डिवाइड किया है, बालक वर्ग और बालिका वर्ग, क्योंकि उन्हीं की कैटेगरी के हिसाब से उन्होंने डिस्क्रिप्शन दिया है नंबर ऑफ वैकेंसीज का एज पर दी सब्जेक्ट। हर एक विषय के हिसाब से उसको अलग अलग कैटेगराइज किया है। तो अगर हम बात करें बालक वर्ग की, तो इसमें बहुत से सब्जेक्ट बहुत पॉपुलर हैं जिसमें बहुत ज्यादा वैकेंसीज हो गई हैं। जैसे हिंदी के केस में बहुत ज्यादा है, सत्रह सौ बयालीस Vacancy, गणित के केस में अठारह सौ बाईस वैकेंसीज हैं। ऐसे ही गृह विज्ञान भी छह सौ ग्यारह Vacancy रखता है बालक वर्ग में। सत्रह सौ इकतालीस Vacancy आपकी विज्ञान वर्ग में है, चार सौ सत्तानवे Vacancy आपकी शारीरिक शिक्षा में है। ऐसे ही बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, जैसे आपका कृषि है, संगीत वादन है, संगीत गायन है, सिलाई है, उसमें कुछ कुछ वैकेंसीज हैं, बट वो दूसरे सब्जेक्ट के कंपैरिजन में कंपैरेटिवली कम है वैकेंसीज की संख्या। ठीक इसी प्रकार अगर हम बात करें बालिका वर्ग की, तो बालिका वर्ग में भी जो Vacancy है सबसे ज्यादा वो आपकी हिंदी में है दो सौ चौदह, उसके बाद में गणित में एक सौ सड़सठ, गृह विज्ञान में एक सौ साठ, राइट। इसमें गृह विज्ञान में इसलिए ज्यादा है, क्यों? क्योंकि बालिका वर्ग गृह विज्ञान में ज्यादा प्रेफरेंस या ज्यादा ऑक्यूपाइड होता है, राइट। फिर उसके बाद में सामाजिक विज्ञान में एक सौ छियासी, विज्ञान में दो सौ दो, और इसी तरीके से आपकी जो टोटल बालिका वर्ग की जो वैकेंसीज हैं वो चौदह सौ बासठ हैं। तो ये बात हो गई वैकेंसीज की। अगर हम एलिजिबिलिटी की बात करें तो eligibility in terms of age आपको पता है कम से कम इक्कीस साल की आयु होनी चाहिए, और जो मैक्सिमम एज है उसमें relaxation as per government rule भी आपको दिया जाएगा। तो स्टूडेंट, बहुत सारी वैकेंसीज हैं, जुट जाइए पूरी तरीके से, लग जाइए तैयारी में।
सबसे पहले आपकी जो सही तरीका है, जो सही स्ट्रेटजी है आपका प्रिपरेशन का, उसमें आप सिंपल आप जो भी आपका सिलेबस है, जो भी रिस्पेक्टिव आपका सब्जेक्ट है उसका सिलेबस निकाल लीजिए। सिलेबस को उसके सेक्शन के हिसाब से डिवाइड कर लीजिए। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम कॉमर्स की बात करें तो कॉमर्स में बहुत सारे सब टॉपिक्स होंगे, लाइक अकाउंटिंग भी है उसमें, अकाउंटिंग के अलावा में उसमें आपको स्टैट्स का भी पोर्शन मिल जाएगा, उसमें बीओ का भी मिल जाएगा, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का, प्रबंधन का भी मिल जाएगा, मार्केटिंग का भी मिल जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें इकोनॉमिक्स भी वहां पे है और बैंकिंग, करेंसी एंड बैंकिंग का भी हिस्सा उसमें दिया हुआ है। तो अब हमें क्या करना चाहिए, एक सही तरीका सब्जेक्ट की तैयारी का ये है कि हम उसको पहले पार्ट्स में या यूनिट्स में डिवाइड कर लें अपने आप, और फिर हम हर एक यूनिट में, हर एक पार्ट में उसी के अनुरूप अपना इनपुट या योगदान दें। उसी प्रकार से हमें सही तैयारी करनी चाहिए। अगर आपको कोई और क्वेश्चन है, कोई और इंक्वायरी है रिगार्डिंग द टीजीटी सेगमेंट, तो आप हमारे दिए हुए नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं, इस पे भी पता कर सकते हैं। इट्स व्हाट्सएप नंबर, आप इस पे मैसेज कर सकते हैं। ज्यादा जानकारी के लिए आप जो गवर्नमेंट की वेबसाइट है आप उस पर लॉगिन कर सकते हैं और टीजीटी से संबंधित सारी जानकारी हमारी वेबसाइट पे भी दी हुई है। So student get ready for rock in this segment, please तैयार हो जाइए इन सारी अपॉर्चुनिटीज को ग्रैब करने के लिए। Thank you.